Welcome to all my dear student, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हैं स्टूडेंट आज की इस क्लास में। स्टूडेंट अगर आपसे हिंदुस्तान के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे तो यकीन मानिएगा स्टूडेंट आज के क्लास आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि स्टूडेंट एक ऐसे टॉपिक के ऊपर बात करने वाले जो कि आप सभी के किसी भी एग्जाम से यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। उस टॉपिक का नाम है गुप्त काल के बारे में बात करने वाले, और इसे 60 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के लिए लिया गया है। स्टूडेंट आपसे यकीन मानिएगा कि सारे प्रश्न आप सभी के लिए एग्जाम ओरिएंटेड लिया गया है। तो आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आप सभी इस क्लास का अगर पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैं वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं कि आप इस क्लास का पीडीएफ कहां से डाउनलोड कर एक अपने कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए नोट्स तैयार कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट आज की इस क्लास को। आज के क्लास का जो फर्स्ट प्रश्न है आप सभी का, कह रहे कि गुप्त वंश का संस्थापक कौन था। गुप्त वंश के संस्थापक की बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा Shri Gupta, option number C आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। स्टूडेंट देखने में तो ये जो टॉपिक है काफ़ी इजीली लगता है, लेकिन जब एग्जाम में इसे प्रश्न पूछा जाता है तो लगता है कितना टफ है, लेकिन उन सभी प्रश्नों का संग्रह इस, इस क्लास में लिया गया है जहां से कि एग्जामिनर आप सभी से प्रश्न पूछ सकता है, ठीक है ना। एंड अगले प्रश्न की ओर बात करते कर रहे कि गुप्त किसके सामंत थे, जो गुप्त वाले थे वो किसके सामंत थे, तो राइट आंसर हो जाएगा कुषाणों के सामंत हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर थ्री। प्रश्न नंबर थ्री आप सभी से पूछा जा रहा है कि गुप्त वंश के किस शासक ने सर्वप्रथम महाधिराज की उपाधि धारण की थी। गुप्त वंश के किस शासक ने सर्वप्रथम महाधिराज की उपाधि धारण की थी। ऑप्शन नंबर ए में है श्री गुप्त ने, बी में चंद्रगुप्त ने, सी में है घटोत्कच गुप्त ने एंड डी में समुद्रगुप्त ने। राइट आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त ने हो जाएगा, चंद्रगुप्त हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हो स्टूडेंट प्रश्न नंबर फोर। अगर जिस भी स्टूडेंट को लग रहा है कि ये सभी प्रश्न हमको आता है तो आप सभी के लिए प्रैक्टिस के तौर पर होगा, और आप सभी को वीडियो के एंड में कमेंट बॉक्स में लिखना है कि आप सभी ने 60 प्लस प्रश्न में आप सभी ने कितने क्वेश्चन को अटेंड कर पाए हैं, ताकि आप सभी को अपने कैपेसिटी का अंदाज़ा लग सके, ठीक है। क्लास को छोड़ करके नहीं जाना आप सभी को, ठीक है ना। एंड अगले प्रश्न को और बात करते फोर नंबर, गुप्त शासन के दौरान निम्नलिखित में से ऐसे व्यक्ति कौन था जो एक महान खगोल वैज्ञानिक और गणितज्ञ था। गुप्त शासक के दौरान निम्नलिखित में से ऐसा कौन व्यक्ति था जो एक महान खगोल वैज्ञानिक और गणितज्ञ था।
राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन नंबर सी आर्यभट्ट ये व्यक्ति था, ठीक है ना। एंड अगले प्रश्न को और बात करते फाइव नंबर कि गुप्त शासकों की सरकारी दरबारी भाषा क्या थी। ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है पाली, बी में प्राकृतिक, सी में हिंदी एंड डी डी में संस्कृत दे रखा है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी कि इसका जो दरबारी भाषा था वो संस्कृत हो जाएगा, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप सभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास आप तक सबसे जल्द पहुंचते रहे, ठीक है ना। एंड प्रश्न नंबर सिक्स की ओर बात करते हैं, कह रहे कि इतिहासकार वी एस स्मिथ ने किसकी विजयों से प्रभावित होकर उसे भारत का नेपोलियन कहकर पुकारा। तो ऑप्शन नंबर ए में स्कंद गुप्त को, बी में समुद्रगुप्त चंद्रगुप्त को, सी में है अब्राहम ब्रह्मगुप्त को एंड डी में समुद्रगुप्त को। तो सिक्स का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि समुद्रगुप्त को आ, भारत का नेपोलियन के आ, नाम से भी जाना जाता है। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर सेवन करें कि गुप्त वंश का वह राजा कौन था जिसने हूणों को भारत पर आक्रमण करने से रोका था। गुप्त वंश का वह राजा कौन था जिसने हूणों को भारत पर आक्रमण करने से रोका था। ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है कुमार गुप्त, बी में समुद्रगुप्त, सी में स्कंद गुप्त एंड डी में चंद्रगुप्त। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा स्कंद गुप्त, ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर एट। देखिए प्रश्न नंबर एट आप सभी से क्या पूछा गया है। मैं स्टूडेंट आप सभी को बार बार बोल रहा हूँ कि अगर आप सभी इस क्लास का अगर पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो वीडियो में आपसे बने रहिएगा, क्योंकि मैं वीडियो में बताने वाला हूँ कि आपसे इस क्लास का पीडीएफ कहाँ से डाउनलोड कर एक अपने कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए नोट्स तैयार कर सकते हैं, ठीक है ना। एंड एट नंबर प्रश्न है कि गुप्त राजवंश किस लिए प्रसिद्ध था। तो गुप्त राजवंश की बात करें कि किस लिए प्रसिद्ध था, तो राइट आंसर हो जाएगा कला एवं स्थापत्य के लिए क्या था, प्रसिद्ध था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर नाइन। देखिए नाइन नंबर प्रश्न पूछा है कि अजंता कलाकृतियों कलाकृतियां किससे संबंधित हैं। अजंता कलाकृतियों की बात करें किससे संबंधित हो जाएगा, तो नाइन का हो जाएगा डी, यानी कि गुप्त काल से संबंधित हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर दस।
दस नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि कुछ विद्वानों के अनुसार कवि कालिदास किसके कवि राजकवि थे? कुछ विद्वानों के अनुसार ये पता चला है कि कवि कालिदास किसके राजकवि थे। तो दस को हो जाए सी चंद्रगुप्त द्वितीय और विक्रमादित्य हो जाएगा, ठीक है ना। एंड ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर ग्यारह। देखिए ग्यारह नंबर प्रश्न पूछा है कि अजंता चित्रकारी का विषय वस्तु निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? अजंता चित्रकारी का विषय वस्तु निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ग्यारह का हो जाएगा बी, यानी कि बौद्ध धर्म से संबंधित हो जाएगा। स्टूडेंट ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात कर लेते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर है बारह। देखिए बारह नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा गया है कि उत्तर गुप्त युग में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुआ था वह कौन था? वह था उत्तर गुप्त युग में जो विश्वविद्यालय प्रसिद्ध हुआ वह था, यानी कि वो कौन सा था? तो बारह का हो जाएगा सी, यानी कि नालंदा विश्वविद्यालय हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते स्टूडेंट प्रश्न नंबर तेरह। तेरह नंबर प्रश्न पूछा गया कि एरण अभिलेख का संबंध किस शासक से है? तो एरण अभिलेख की बात करें स्टूडेंट की किस शासक से हो जाएगा, तो क्वेश्चन नंबर तेरह का हो जाएगा आप सभी का जो राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है ब्रह्मगुप्त, बी में दिया चंद्रगुप्त प्रथम, सी में दिया है चंद्रगुप्त द्वितीय एंड डी में दिया हुआ है भानुगुप्त। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा स्टूडेंट आप सभी का क्वेश्चन नंबर तेरह का option number D Bhanugupta is right answer हो जाएगा, ठीक है ना। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं चौदह नंबर कि फाह्यान किसके शासनकाल में भारत आया था। ये क्वेश्चन आप सभी के कई बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है कि जो फाह्यान था किसके शासनकाल में भारत आया था, तो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में ये भारत आया था, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चौदह का। अगले प्रश्न को बात करते ध्यान दीजिएगा प्रश्न नंबर पंद्रह क्या पूछा गया है, तो प्रश्न नंबर जो पंद्रह का रहा है कि भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग गोल्डन एज कौन किसे कहा जाता है। तो गोल्डन एज की बात करें स्टूडेंट की गोल्डन एज किसे कहा जाता है, तो पंद्रह का हो जाएगा डी, यानी कि गुप्त काल को गोल्डन एज के नाम से भी नाम से भी जाना जाता है। अगले प्रश्न को और बात करते हैं प्रश्न नंबर सोलह, फाह्यान कहाँ का निवासी था। यानी कि स्टूडेंट बात करें जो फाह्यान भारत आया था चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में, वो कहाँ का निवासी था, तो वो चीन के निवासी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, चीन का निवासी था।
अगले प्रश्न को और बात करते सत्रह नंबर की सेतुबंध का रचनाकार प्रवर सेन द्वितीय किस वंश का शासक था? तो प्रवर सेन द्वितीय की बात करें तो ये हो जाएगा आपसी का वाकाटक हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर अठारह, किस गुप्तकालीन शासक को कविराज कहा गया है? किस गुप्तकालीन शासक को कविराज कहा गया है? तो 18 का हो जाएगा सी, यानी कि समुद्रगुप्त को कविराज के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते उन्नीस नंबर क्या पूछा गया है कि स्कंद गुप्त को किस स्तंभ किस स्तंभ लेख में सक्रोपम कहा गया है? तो 19 का हो जाएगा यानी कि कहोम स्तंभ लेख हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा 19 का, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर ट्वेंटी। ट्वेंटी नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा गया है कि श्रीलंका के राजा मेघवर्धन ने किस स्थान पर भगवान बुद्ध का मंदिर बनवाने के लिए समुद्रगुप्त से अनुमति मांगी थी? तो कहाँ पर बनवाने के लिए अनुमति मांगा गया था? तो ट्वेंटी का जगह भी यानी कि बोध गया में बनवाने के लिए उनसे अनुमति मांगा गया था। स्टूडेंट आप सभी के लिए आने वाले हर एक प्रश्न आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। एंड वीडियो में आप सभी को ये भी जानकारी प्राप्त किया जाएगा कि आप इस क्लास का पीडीएफ कहाँ से डाउनलोड करेंगे। ट्वेंटी वन नंबर है कि मंदिर निर्माण कला का जन्म सर्वप्रथम कब हुआ था? तो मंदिर निर्माण कला की बात का जन्म की बात करें कि कब हुआ था, तो 21 का हो जाएगा भी यानी कि गुप्त काल में ही इसका पता सर्वप्रथम लग गया था, ठीक है ना। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं ट्वेंटी टू नंबर का रहा है कि चंद्रगुप्त द्वितीय ने विक्रमादित्य की उपाधि कब धारण की थी? जो चंद्रगुप्त द्वितीय था वो विक्रमादित्य की जो उपाधि थी कब धारण किया था? तो ये 22 का जो राइट आंसर हो जाएगा स्टूडेंट आप सभी का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, शकों को उन्मूलन करने के बाद इसे ये प्राप्त हुआ था स्कंद समुद्रगुप्त के विक्रमादित्य का, सॉरी। 23 नंबर पूछा गया कि गुप्त काल के सर्वाधिक लोकप्रिय देवता कौन थे? तो गुप्त काल के सर्वाधिक लोकप्रिय देवताओं की बात करें कौन थे, तो ट्वेंटी थ्री का हो जाएगा आपसे बी यानी कि विष्णु जी हो जाएंगे, option number B Vishnu. And अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर ट्वेंटी फोर नंबर का है कि चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपनी किस विजय की खुशी में चांदी के विशेष सिक्के जारी किए थे? कह रहे कि समुद्रगुप्त द्वितीय ने अपनी किस विजय की खुशी में चांदी के विशेष सिक्के जारी किए थे? तो 24 का जगह सी यानी कि शकों को पराजित करने के बाद चंद्रगुप्त द्वितीय ने चांदी के सिक्के को निर्माण करवाया था। 25 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा कि मोहरौली दिल्ली स्थित लौह स्तंभ का निर्माण किस सदी में हुआ है? 25 का हो जाएगा चतुर्थ सदी ईस्वी में इसका निर्माण किया गया था। अगले प्रश्न को और बात करते हैं 26 नंबर कि फाह्यान और हेनसोंग के ने राजाओं को देखा है। तो 26 का हो डी यानी कि समुद्र चंद्रगुप्त विक्रमादित्य एवं हर्षवर्धन क्रमशः को देखा है। अगला प्रश्न आपसी का 27 नंबर प्रश्न कर रहा है कि गुप्तकालीन शासक प्रणाली किस प्रकार की थी? करें गुप्तकालीन शासन प्रणाली किस प्रकार की थी? तो 27 का हो जाएगा आप सभी का ए यानी कि राजतंत्रात्मक था। ऑप्शन नंबर ए स्टूडेंट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का। अगले प्रश्न को बात करते हैं आप सभी का 28 नंबर की फाह्यान द्वारा रचित ग्रंथ को कुओं की निम्न में से किसका विवरण नहीं मिलता है? तो 28 का हो जाएगा आप सभी का ए यानी कि बौद्ध धर्मों के सिद्धांतों को, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं 29 नंबर प्रश्न क्या पूछा गया स्टूडेंट आपसे ध्यान से देखिएगा कि गुप्त स्थापत्य कला का सर्वोत्कृष्ट मंदिर निम्न में से कौन है? तो 29 का जब यानी कि देवगढ़ का दशावतार मंदिर, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर तीस तीस नंबर प्रश्न पूछा गया कि अमरकोश के लेखक अमर सिंह की शासन के शासक के दरबार से जुड़े थे। अमरकोश किस मतलब जुड़े थे? तो ट्वेंटी थर्टीन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी थर्टी का ऑप्शन नंबर डी यानी कि चंद्रगुप्त द्वितीय, option number D is right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे का थर्टी वन नंबर की गुप्त सावंत को प्रारंभ करने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो गुप्त सावंत की बात करें किसे प्रारंभ करने का जो श्रेय दिया जाता है तो थर्टी वन का हो जाएगा यानी कि चंद्रगुप्त द्वितीय को ये आ जाता है यानी कि इसी ने प्रारंभ किया था चंद्रगुप्त द्वितीय प्रथम ने। अगला प्रश्न थर्टी टू नंबर की चंद्रगुप्त प्रथम ने गुप्त सावंत का प्रारंभ किस उपलक्ष्य में किया था? कह रहा है कि चंद्रगुप्त प्रथम ने गुप्त सावंत का प्रारंभ किस उपलक्ष्य में किया था? थर्टी टू का हो जाएगा आप सभी का ए यानी कि अपने राज्यारोपण राज्यारोपण के स्मारक के रूप में, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट थर्टी थ्री नंबर प्रश्न पूछा गया है कि प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख का लेखक हरिसेन किस शासक का दरबारी कवि था? थर्टी वन का हो जाएगा आप सभी का ए यानी कि समुद्रगुप्त हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
अगले प्रश्न को बात करते हैं थर्टी फोर नंबर की सार, सारनाथ के धमेक स्तूप का निर्माण किस काल में हुआ था? तो थर्टी फोर का हो जाएगा डी यानी कि गुप्त हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है उसी का थर्टी फाइव नंबर की गुप्त काल की सोने की मुद्रा को कहा जाता था, यानी कि गुप्त काल की सोने की मुद्रा को क्या कहा जाता था? तो थर्टी फाइव का जो राइट आंसर हो जाएगा ए ए यानी कि दिनार कहा जाता था। अगले प्रश्न को बात करते हैं थर्टी सिक्स नंबर की कुमार संभव कुमार संभव महाकाव्य किस कवि ने लिखा है? तो ये किस कवि ने लिखा है? तो आप सभी का थर्टी सिक्स का हो जाएगा डी यानी कि कालिदास के द्वारा ये रचित है, ठीक है ना। अगले प्रश्न को बात करते हैं थर्टी सेवन नंबर की नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना का युग है, नहीं नालंदा विश्वविद्यालय के स्थापना की युग की बात करें तो थर्टी सिक्स का थर्टी सेवन का हो जाएगा गुप्त वंश के साथ से ये नालंदा विश्वविद्यालय चलते हुए आ रहा है, ठीक है ना। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट ध्यान से देखिएगा इस क्लास को। एंड अभी तक आपसे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस नहीं किए ना तो अभी तक कर लीजिएगा, क्योंकि इकलौता चैनल जहां से कि आपसे के लिए डेली बेहतर से बेहतरीन करने का प्रयास किया जाता है। थर्टी एट नंबर है कि गुप्त युग में भू राजस्व की दर थी, तो भू राजस्व की दर की बात करें तो थर्टी एट का हो जाएगा यानी कि उपज का छठा भाग दिया जाता था। अगले प्रश्न को और बात करते हैं थर्टी नाइन नंबर की नगरों का क्रमिक पतन किस काल की एक महत्वपूर्ण विशेषता है? तो थर्टी नाइन का हो जाएगा यानी कि गुप्त काल की विशेषता के बारे में बात किया जा रहा है। आ, अगला प्रश्न आपसी का सत्रह नंबर सॉरी चालीस नंबर, किस वंश के शासकों ने मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिया था? तो चालीस का जो राइट आंसर हो जाएगा यानी कि गुप्त वंश जो था, ठीक है ना, ये ऐसा किया था। अगले प्रश्न को और बात करते हैं फोर्टी वन नंबर के दिल्ली के मेहरौली के कुवत उल इस्लाम मस्जिद के प्रमाणगत में स्थित प्रसिद्ध लौह स्तंभ किसके स्मृति है? तो फोर्टी वन का हो जाएगा बी यानी कि चंद्र का हो जाएगा, ठीक है ना। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं फोर्टी टू नंबर की कालिदास द्वारा रचित महा मालविकाग्निमित्र नाटक का नाम था। तो इस नाटक के नाम की बात करें तो फोर्टी टू का हो जाएगा सी यानी कि अग्निमित्र हो जाएगा, मित्र हो जाएगा। अगला प्रश्न स्टूडेंट आपसे का फोर्टी थ्री नंबर की समुद्रगुप्त की सैनिक उपलब्धियों का वर्णन उसके किस अभिलेख में उपलब्ध है? तो स्टूडेंट आपसे का थर्ट फोर्टी थ्री का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का फोर्टी थ्री के राइट आंसर की बात करें तो आप सभी का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि प्रयाग के प्रयाग हो जाएगा।
फोर्टी फोर नंबर प्रश्न पूछा है कि निम्न में से किस काल में स्त्रियों की पुरुषों से बराबरी थी? स्त्रियों की जो जो थी वो बराबरी थी किसमें? पुरुष से। तो ये हो जाए गुप्त काल में ही ऐसा हुआ था, ठीक है ना। एंड अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट फोर्टी फाइव नंबर की कौन सा राजवंश हूणों के आक्रमण से अत्यंत विचलित हुआ था? तो फोर्टी फाइव का हो जाएगा यानी कि गुप्त था। अगला प्रश्न फोर्टी सिक्स नंबर के निम्नलिखित में से कौन सा नाटक कालिदास ने नहीं लिखा था? फोर्टी सिक्स का हो जाएगा यानी कि जानकी हरण हो जाएगा। एंड अगला प्रश्न है कि अजंता गुफाओं के सरीखी जैसे गुफाएं मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? तो फोर्टी सेवन का हो जाएगा यानी कि बागधार में हो जाएगा। एंड अगला प्रश्न है फोर्टी एट नंबर की बाल विवाह की प्रथा आरंभ हुई थी। तो बाल विवाह की प्रथा की बात करें कि आरंभ हुई थी तो फोर्टी एट का हो जाएगा गुप्त काल में ही ये आरंभ हुई थी। एंड फोर्टी सिक्स नंबर है फोर्टी नाइन नंबर की सोने के सर्वाधिक सिक्के किस काल में जारी किए गए थे? तो सोने के सर्वाधिक सिक्के की संख्या बात करें तो वो गुप्त काल में ही चालू किया गया था, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे का पचास नंबर की सती प्रथा का पहला उल्लेख कहाँ से मिलता है? तो सती प्रथा की बात करें तो ये उल्लेख एरण अभिलेख से मिलता है। एंड अगला प्रश्न आपसे का फोर्टी फिफ्टी वन नंबर के गुप्त शासकों द्वारा जारी किए गए चांदी के सिक्के कहलाते थे, तो ये कहलाते थे रूपक कहलाते थे, ठीक है ना। अगला प्रश्न फोर्टी टू नंबर के चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में विधा कला व साहित्य का महान केंद्र कौन सा था? तो फिफ्टी टू का हो जाएगा यानी कि वाराणसी हो जाएगा, ठीक है ना। सॉरी सॉरी यानी कि उज्जैन हो जाएगा। फिफ्टी टू का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, उज्जैन हो जाएगा। एंड फिफ्टी थ्री नंबर की कालिदास की कि किस कृति की निगति विश्व की सौ प्रसिद्ध साहित्य कृतियों में होती है? फोर्टी थ्री का जैसे यानी कि अभिज्ञान शकुंतलम। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न number forty five number fifty four number, वर्तमान गणित में दशमलव प्रणाली आविष्कार का श्रेय निम्न में से किस युग को है? तो चौवन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि गुप्त युग हो जाएगा। अगला प्रश्न है पचपन नंबर के निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक ने अपने सिक्कों पर सबसे सबसे को वीणा बजाते हुए सिक्के पर अपने को वीणा बजाते हुए आकृति अंकित कराया है? तो 55 का हो जाएगा बी यानी कि समुद्रगुप्त हो जाएगा। एंड अगला प्रश्न है छप्पन नंबर की गुप्तकालीन पुस्तक नवीतकम का संबंध है। तो 53 56 का हो जाएगा आप सभी का सी यानी कि चिकित्सा से किया गया है।
अगला प्रश्न है फोर्टी सेवन नंबर की तांबा का सिक्का जारी करने वाला पहला गुप्त शासक कौन था? तो ये हो जाएगा आपसे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है, ठीक है ना। एंड देखते हैं कितने स्टूडेंट इस क्वेश्चन का राइट आंसर दे पाते हैं। और फिफ्टी एट है कि कनौज को सर्वप्रथम महानता प्रदान करने वाला थे, तो ये हो जाएगा आपसी का मौखरी हो जाएगा। एंड अगला प्रश्न आपसी का फिफ्टी नाइन नंबर की गुप्त राजा जिसने विक्रमादित्य की पद्धति ग्रहण की थी, ये हो जाएगा समुद्रगुप्त द्वितीय हो जाएगा। एंड अगला प्रश्न आपसी का साठ नंबर और आज का लास्ट प्रश्न है कि परम भा, भागवत उपाधि धारण करने वाला भारत पालक प्रथम गुप्त शासक कौन था? तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आप सभी कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का राइट आंसर जरूर देते दे पाइएगा। देखते कितने स्टूडेंट इस क्वेश्चन का राइट आंसर दे पाते हैं।